हिमालेयन क्षेतर की संस्कृती और कला को शोधार्थी अपने शोध पतर के माद्यम से शिमला में प्रस्तुत करेंगे हिमांचल राजे संग्राले द्वारा हिमालयनिक शेतर में सर्च कर रहे बिशिव दाले और शोदार्थी के लिए एक सेमिनर का आयोजन किया जा रहा है जिसमें शोदार्थी अपने शोद पतर के माद्यम से अपने बीचारों को सांजा करेंगे हिमाल्यन क्षेतर की संस्कृति और कला को युबाउं तक पहुंचाना इस कारेकरम का मुख्योदेश है सेमिनार में देश और बिदेश के शोदार्थी अपने शोद पदर के मादेम से विचारों का आदान परदान करेंगे और जिसे ज्यादा से ज्यादा लोगों को हिमाल्यन क्षेतर में होरे नए शोद की जानकारी मिल सके हिमाचल प्रदेश की संस्कृति देश की नहीं अपितु विदेश में बिख्यायत है दो दिन तक चलने वाले इस सेमिनार में शोधार थी हिमाचल प्रदेश की कला, सहायत्य, देभी देवता, भाशा, रिती, रिवाज और संस्कृति के बारे में एक दुसरे से बिचार सांजा करेंगे और बवीशी में किस तरह से इसका सरंक्षन और समर्दन किया जा सके, इस पर अध्यान किया जाएगा हिमाचल प्रदेश बिशिव देल्या के कुलपती ने इस कारेकरम में मुख्या अतिती के दोर पर शिर्कत की और कहा कि इस तरह के सेमिनार से प्रदेश की संस्कृति को देश और विदेश में पैचाय मिली है यह हिमालय क्षेतर में आर्ट और कल्चर के उपर आयोजित किया गया है इसमें जो हमारे हमालिया क्षेतर है खास वर्पे हिमाचर पर्देश, इसकी आर्ट कल्चर इसके ऊपर विदेश से भी आये हैं, और सारे देश के जितने विदवान है जो इस किशेतर पर काम करते है, इस सेमिनार को आयूजित किया गया, उसको उजागर करेंगे, आपस में बातचीत करेंगे वो भी आर्ट एंड कल्चर हमारे हमाले में कौन-कून से कल्चर है क्या मैडिसन्स क्या होती थी किस तरह के कल्चर है देवी देवताओं के ऊपर भाशा उसके ऊपर और साथ में भाशा दुछ यहां के जो ट्रडीशन है कस्टम है वो किस तरह से उप्योग राजे संग्रहलय के अदेख्ष्य डॉक्टर हरीश चौन ने कहा कि समिनार दो दिन तक चलेगा और कारेकरण में शुदार्ती हिमाले निक्षेतर में कर रहे स्टडी को एक दुसरे से सांजा करेंगे जिसे अगामी युवापीडी को प्रदेश की सम्रिद संस्कृति और क अला की जानकरी मिल सके में जाना चाहता है उनके लिए एक सोर्स माटीरियल उपलफद करवाना और कि ताकि इस जो हिमाले निक्षेत में जो भी शोद हो रहा है उसका बेनिफिट्स वो जो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचे बिर रपोर्ट के चैनल